हेलो वीवर, स्वागत आपका हमारे चैनल रियल हैल्थ केर में आज हम लोग बात करने वाले हैं कि क्या डर्मेटोलोजिस्ट सेक्ष्वल डिजिस का इलाज कर सकते हैं इसकी डॉक्टर के प्रफाइल में क्यो लिखा रहता है वीडिया स्पेसलिस्ट या गुप्त रोग विसेसगे कौन होते हैं गुप्त रोग विसेसगे इस सवाल का भी जबाब जानेंगे कौन होते हैं गुप्त रोग विसेसगे तो इस वीडियो में इसका एक दम clear answer दूँगा तो वीडियो को last तक जरूर देखिएगा ताकि आपसे कोई भी detail मिस ना हो अगर आपने हमारा previous वीडियो नहीं देखा है जिसमें मैंने बताया है टिडलाफिल ब्रैंड का नाम जो इंडिया में available है कौन से ब्रैंड का ले, कितना प्राइज है, कहां से ले तो मैंने कुछ टॉप ब्रैंड के नाम बताया है कमपनी के नाम बताया है, कितने डोज में मिलता है और कितना प्राइज है तो आप भी ये जानना चाहते हैं और वीडियो देखना चाहते हैं चैनल विजिट करके देख सकते हैं या डिस्रिप्शन बॉक्स में दियेगा लिंक पर क्लिक करके ये वीडियो देख सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तब से पहले जानते हैं Dermatologist कौन होते हैं और क्या काम है इनका किस चीज में ये specialist होते हैं Dermatologist skin, nails, scalp, hair, mucous membrane, disorder and disease के doctor होते हैं ये cosmetic beauty and surgery दोनों देखते हैं तो Dermatologist doctor skin cancer, तीलिया मूल हटाना, laser treatment, tattoo remove, pimples, burn skin, allergy in skin skin, skin से जुड़े हर चीज का treatment करते हैं तो अब बात आता है इन्हें VD specialist क्यों कहा जाता है क्या ये सच में sexual problem को ठिक करते हैं VD का मतलब होता है venereal disease skin and VD दो अलग-अलग medical field है पट इन दोनों field को group किया हुआ है और इसकी पढ़ाई एक साथ होती है venology की कोई independent field नहीं है तो अब थोड़ा detail में VD specialist के बारे में बात करते हैं या venereal disease के बारे में बात करते हैं या इसे हिंदी में गुप्त रोग विशेसगी भी कह सकते हैं venology field काफी range of services प्रवाइड करता है जैसे diagnosis and therapy करता है venereal disease का यह doctor सिर्फ sexual transmitted disease का इलाज कर सकते हैं जो की वैक्टेरिया वाइरस पैरासाइट फंगस से होता है sexual transmitted disease मतलब HIV, syphils, gonorvia and pubic loss बट यह doctor sexual problem का treatment नहीं करते हैं sexual dysfunction का treatment नहीं करते हैं जैसे erectile dysfunction, premature ejaculation या सिगर पतन तो इसमें बिल्कुल भी confused नहीं होना है sexual disease and dysfunction दोनों different होते हैं इसलिए dermatologist सिर्फ sexual transmitted disease का इलाज करते हैं तो कहीं भी dermatologist के profile में अगर आपको गुपतरुग विसेसरगी या फिर video specialist लिखा मिलता है तो आप समझिए वो सिर्फ sexual transmitted disease का ही इलाज कर सकते हैं वो sexual dysfunction का इलाज नहीं करते हैं आपकी link में हुए infection या फिर private area के आस पास हुए skin infection का dermatologist और video specialist कर सकते हैं तो आप समझ गए होंगे कि dermatologist के profile में विडिया specialist या गुपतरुग विसेसरग क्यों लिखा रहता है तो hopefully आपको इस video काफी पसंद आया होगा और पसंद आया तो इस video को like कीजी और like जरूर कीजी इसे हमें motivation मिलता है आपके लिए और भी अच्छे अच्छे content बनाने का और हमें support करने के लिए चैनल को subscribe करके बैल आइकन के बटन को प्रेस करके all को select करे ताकि हमारे आने वाले सारे वीडियो की notification आपको मिलती रहे और प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजी काफी महनत लगता है वीडियो बनाने में आप चैनल सब्सक्राइब करेंगे हमें motivation मिलेगा आपके लिए और भी अच्छे अच्छे content बनाने का अगर कोई doubt है तो commit किजिए मैं उसके answer जरूर दूंगा मिलते हैं next वीडियो में किसी नए topic के साथ Thank you